दोस्तों DSSSB के द्वारा एक और फाइनल रिजल्ट जो कल रात में अनाउंस किया गया है और उसी के साथ में उसी सेम पोस्ट कोड से रिलेटेड एक रिजेक्शन नोटिस भी जारी किया है DSSSB ने। तो कौन सा फाइनल रिजल्ट है वो आपको यहाँ पे फटाफट से बता देता हूँ। देखिए, जैसे आप Official Website पे Latest Results वाले ऑप्शन पे जाएंगे तो यहाँ पे आपको दो नोटिस मिलेंगे। नोटिस नंबर है तेरह साठ और तेरह इकसठ। यहाँ पे एक तो फाइनल रिजल्ट अनाउंस किया गया है DSSSB के द्वारा। पोस्ट है यहाँ पे स्टेनोग्राफर इंग्लिश की, पोस्ट कोड है छः बटा बीस और इसी सेम पोस्ट कोड से रिलेटेड एक रिजेक्शन नोटिस भी है। तो दोनों नोटिस यहाँ पे देखते हैं। देखिए, जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे उसके बाद एक पीडीएफ आपको डाउनलोड करनी पड़ेगी और यहाँ पे जैसे आप पीडीएफ डाउनलोड करेंगे तो यहाँ पे देखिए अड़तीस अलग-अलग कैटेगरी के हिसाब से टोटल वैकेंसीज दी गई हैं जिस पे ये भर्ती हुई है और यहाँ पे फाइनली रिजल्ट अनाउंस कर दिया है DSSSB ने। अलग-अलग कैटेगरी के हिसाब से कैंडिडेट्स के रोल नंबर दिए गए हैं, वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। और उसी के साथ में यहाँ पे कट ऑफ भी आपको बता देता हूँ। देखिए, cut off out of 200 marks जो रही है वो अनरिजर्व कैटेगरी की रही एक सौ बाईस पॉइंट छः, ई डब्ल्यू एस की रही एक सौ चौदह पॉइंट पाँच, ओ बी सी की रही एक सौ आठ पॉइंट सात पाँच, एस सी की रही एक सौ सत्रह पॉइंट तीन सात और एस टी की कोई भी कट ऑफ नहीं रही है। और वेटिंग पैनलिस्ट के अंदर कोई भी कैंडिडेट यहाँ पे शामिल नहीं है, ठीक है। और इसी के साथ में रिजेक्शन नोटिस भी देख लेते हैं। तो रिजेक्शन नोटिस यहाँ पे डाउनलोड कर लेते हैं हम फटाफट से। और देखिए यहाँ पे एक कैंडिडेट है और जिसका रोल नंबर यहाँ पे मेंशन किया गया है रिटन का और स्किल टेस्ट का। इस कैंडिडेट का जो कैंडिडेचर है वो रिजेक्ट किया गया है क्योंकि इसने अपने स्टेबिलिटी टाइम के अंदर जो यहाँ पे ई डोजर मॉड्यूल के तहत जो डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने थे उस टाइम पीरियड के बीच में इस कैंडिडेट ने अपने जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो अपलोड नहीं किए, तो इस वजह से इसका जो कैंडिडेचर है वो रिजेक्ट किया गया है। तो दोस्तों अभी के लिए यही अपडेशन थी जो रात में जारी की गई थी, लेकिन रात में मैं वीडियो रिकॉर्ड नहीं कर पाया था, तो अभी फटाफट से आपके साथ शेयर की है। वीडियो अगर आपकी हेल्पफुल रही हो तो वीडियो को जरूर से जरूर लाइक कर देना। मिलता हूँ किसी नेक्स्ट वीडियो में नई अपडेशन नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए बने रहिए मेरे साथ। Thank you so much.